बच्चे ऑलरेडी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। Mission Competition द्वारा दोबारा से पेड ग्रुप स्टार्ट कर दिया गया है। जस्ट 151 में आप इसमें ऐड हो सकते हैं। देखिए 35 प्लस यहाँ पे पीडीएफ्स अपलोड किए जा चुके हैं अलग अलग कोचिंग संस्थान के प्रैक्टिस सेट्स के। तो अगर आपको चाहिए तो आप इसमें जुड़ जाइए और 67 बीपीएससी तक ये ग्रुप लाइव रहेगा। और Bihar Special का हमारा क्राइटेरिया वही रहेगा, 700 करंट अफेयर्स का Mc रहेगा और 1000 Mc Bihar Special रहेगा। जस्ट नाइनटी रुपये आप ले सकते हैं। Nine seven zero eight three five double nine four इस नंबर पर आप लोग व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट सेंड करें पेमेंट करके, और पेटीएम, गूगल पे, फोन पे आप किसी माध्यम से कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, देखिए छत्तीस सौ प्लस साइंस स्पेशल Mc ये आप ले सकते हैं हमसे जस्ट वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में। क्राइटेरिया यही रहेगा, इसी नंबर पे आपको स्क्रीनशॉट सेंड करना है पेमेंट का, और आपको वहाँ पे एक बार में सबका सब पीडीएफ दे दिया जाएगा। अगर किसी बच्चे को ग्रुप में नहीं ऐड होना है, इंडिविजुअल अगर आपको हमसे पीडीएफ चाहिए तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, आपको इंडिविजुअली सब कुछ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ओके, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं सीमा और आप देख रहे हैं Mission Competition और Bihar Special सीरीज के लिए बिहार के हिस्ट्री टॉपिक से हम लोग कवर कर रहे हैं गाइस। इसके पहले हम लोग हंड्रेड क्वेश्चन है जिसे कि हम लोग सॉल्व कर चुके हैं और आज हम लोग नेक्स्ट मतलब कि टेस्ट सीरीज सेट नंबर थ्री जिसे कि हम लोग सॉल्व करते हैं। ओके गाइस, क्वेश्चन नंबर स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन, किस मौर्य शासक के दरबार में आजीवक भविष्यवक्ता पिंगलवत्स रहता था? तो किसके दरबार में रहता था? ऑप्शन बी, बिंदुसार के दरबार में। क्वेश्चन नंबर 102, अशोक द्वारा अपने पड़ोसी वासियों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध का उल्लेख मिलता है। तो अशोक के द्वारा जो मैत्रीपूर्ण संबंध किसमें मिलता है? तो तेरहवें शिलालेख अभिलेख में मिलता है, option C. Question number 103, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? अशोक के शासनकाल में हुआ था, option D. Question number 104, तृतीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? मोंगलीपुत्र तिस्स ने किया था, option A. Next question number 105, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ पर हुआ था? पाटलिपुत्रा में, option D. क्वेश्चन नंबर 106, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन वर्ष कब था? तो तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन का अगर वर्ष की बात करें तो दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुआ था।
गाइस, यूट्यूब पे तो आप ऐसे ही मजेदार और बढ़िया प्रैक्टिस सेट्स लगाते रहते हैं, मैं आपके सामने लेके आता हूं। लेकिन अगर आप चाहें तो मुझे Unacademy पे भी फॉलो कर सकते हैं। आप यहाँ पे मेरा प्रोफाइल देख सकते हैं, Unacademy पर 67 बीपीएससी के लिए सब कुछ फ्री कंटेंट मैं वहाँ पे दे रहा हूँ, each and everything, detail syllabus और डिटेल टॉपिक वहाँ डिस्कशन होता है। आप मुझे हर रोज शाम सात बजे लाइव ज्वाइन कर सकते हैं और दोपहर में दो बजे भी, ठीक है। तो ये दो टाइम पे मैं Unacademy पे लाइव आता हूँ। मुझे आप वहाँ पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में बस ऐप download कीजिए, Unacademy पे आके मुझसे जुड़ जाइए और फ्री ऑफ कॉस्ट कंटेंट का मजा लीजिए। जैसा कि आपको बताया गया था कि प्राइसेस हाइक होने वाले हैं बीपीएससी के ऊपर, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राइसेस हाइक हो चुके हैं बीपीएससी के ऊपर। नाइन मार्च से इफेक्टिव होने वाले थे लेकिन नाइन को नहीं हुआ, आज दस मार्च से इफेक्टिव हो चुका है। आप नए प्राइसेस देख सकते हैं, ओल्ड प्राइसेस जहां आप थ्री मंथ्स के लेते थे फोर थाउजेंड में, अब ये फोर्टी सिक्स हंड्रेड में आपको लेना पड़ेगा। सिक्स मंथ का जहाँ लेते हैं सेवेंटी टू हंड्रेड में, अब 8280 में लेना पड़ेगा, जहाँ 12 मंथ का एट एट थाउजेंड में आप लेते थे, ठीक है। अब 10,120 में लेना पड़ेगा और जहाँ 24 मंथ्स का आप 12,800 में लेते थे आप, लगभग 1400 प्लस में आपको लेना पड़ेगा। तो अगर आप चाहें तो इसको परचेस कर सकते हैं। Don't forget to use the code, आपको RKG10 ये Refral Code यूज करना और आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, देखिए Unacademy लेकर आ रहा है BPSC foundation batch, Vijay foundation batch, अड़सठवीं बीपीएससी पीटी और मेंस को ये दोनों ही टारगेट कर रहे हैं। 9 मार्च से ये बैच स्टार्ट हो चुका है, 30 अक्टूबर तक ये बैच चलेगा। 8 मंथ्स के लिए बैच होगा, टोटल हिंदी लैंग्वेज में, बिल्कुल आपके अपने लैंग्वेज में। टॉप एडुकेटर्स Unacademy के यहाँ पे आपको असिस्ट करेंगे, पढ़ाएंगे, तो बिल्कुल ही पीटी और मेंस दोनों को ही टारगेट करके बनाया जा रहा है। ये बैच स्टार्ट हो चुका है अड़सठवीं बीपीएससी के लिए, ठीक है। बैच में आप Enroll करना चाहते हैं डेफिनेटली आप इसको परचेस करिए, आपको काफी ज्यादा फायदा होगा। RKG10 ये आपको Refral Code यूज करना है और इस Refral Code को यूज करने के बाद आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा।
गाइस यहाँ से हम लोग देख सकते हैं, गाइस यहाँ से हम लोग देख सकते हैं कि एक ही क्वेश्चंस को तीन तरीके से पूछा गया है। तृतीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता, दूसरा क्वेश्चन तीसरे बौद्ध संगीति का आयोजन, और तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन स्थल है, और तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कब हुआ था। तो तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुआ था, option A. Question number 107, किस युद्ध में हुई भारी तबाही और जान माल की हानि को देखकर अशोक का हृदय परिवर्तन हुआ और उसने युद्ध नीति त्याग कर धर्म नीति की घोषणा की थी? तो कलिंग युद्ध में, जिसमें कि तेरह तेरहवें शिलालेख का उल्लेख किया गया है, तो option A. Question number 108, Ashok का धर्म था, मतलब अशोक किस से मतलब उसका रिपीट रिलेशन था? तो नैतिक आचार संहिता से, option A. Question number 109, Ashok के स्तंभ लेख बिहार के किस जिले से प्राप्त होता है? तो अशोक का स्तंभ बिहार के किस जिले में मिलता है? तो वह चंपारण से मिलता है, option C. Question number 110, Bihar से प्राप्त होने वाला अशोक का स्तंभ लेख नहीं है, मतलब कौन सा स्तंभ है जो कि बिहार के स्तंभ मतलब बिहार में प्राप्त नहीं हुआ है? तो रुम्मिनदेई। बाकी अगर हम लोग लोहिया अररेज का बात करेंगे तो वो चंपारण यानी कि चंपारण बिहार में है, और लोहिया नंदनगढ़ की बात करें तो वो भी चंपारण बिहार का है, और रामपुरवा भी यह स्तंभ बिहार चंपारण में स्थापित है। इसकी खोज अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में कराल लाल ने किया था। क्वेश्चन नंबर 111, बिहार के समय मौर्य साम्राज्य में पांच प्रांत का उल्लेख मिलता है, जिसमें कि प्राची या फिर प्राची प्रातः की राजधानी क्या थी?
तो Pataliputra, option D. Question number 112, Pataliputra में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः किसका बना हुआ था? तो वह लकड़ी का महल बना हुआ था, option C. Question number 113, Chandragupta Maurya का राजप्रसाद स्थित है। तो चंद्रगुप्त मौर्य का राजप्रसाद कहाँ पर स्थित है? कुम्हरार, पटना में, option A. Question number 114, किस विद्वान ने चंद्रगुप्त मौर्य के राजप्रसाद के बारे में कहा है कि इसकी शान और शौकत का मुकाबला न तो सूसा और न ही एक बेतना कर सकता है? तो यह बात किसने कही थी? एरियन ने कही थी, option C. Question number 115, Chandragupta Maurya के राजप्रसाद के बारे में किसने कहा है कि यह प्रसाद मानव कृति नहीं वरन देवों द्वारा निर्मित है? तो ये बात किसने कहा है? तो फाहियान ने कहा है, option B. Question number 116, किस शासक ने गया के निकट बराबर की पहाड़ियों में आजीविकाओं के लिए गुफाओं का निर्माण करवाया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के लिए करवाया था, जिसका नाम क्या रखा था? कर्ज, चौपाड़, सुदामा और विश्व झोपड़ी। अशोक के पौत्र दशरथ ने आजीविका को नागार्जुन गुफा प्रदान की थी। तो आजीविका रहने हेतु बाबर की पहाड़ियों पर कितने गुफाओं का? चार गुफाओं का निर्माण करवाया था अशोक ने टोटल। क्वेश्चन नंबर 170, पाटलिपुत्र के निर्माण और सुंदरता का वर्णन किया गया है। तो किसने किया? तो मेगास्थनीज ने किया है, option B. Question number eight, one hundred eighteen, वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है, तो वह कौन सा स्तंभ है जिसने अशोक ने स्वयं को सम्राट बताया है? तो भाब्रू स्तंभ है, option D. Question number 119, Maurya वंश के उपरांत मगध पर किस वंश का शासन स्थापित हुआ था? तो शुंग वंश की स्थापना हुई थी, option B. Question number 120, Shunga वंश के संस्थापक कौन थे? तो शुंग वंश के संस्थापक कौन थे? पुष्यमित्र शुंग थे। और पुष्यमित्र शुंग एक ब्राह्मण जाति का था। और शुंग शासकों ने अपनी राजधानी किस कहाँ पे स्थापित की थी? तो विदिशा में। क्वेश्चन नंबर 121, किस शुंग शासक ने पाटलिपुत्रा में स्थित कुकुटराम बिहार में तीन बार नष्ट करवाने का प्रयत्न किया था?
तो पुष्यमित्र ने, option C. Question number 122, Pataliputra पर डेमिट्रियस का आक्रमण कब हुआ था? 185 ईसा पूर्व में हुआ था, option A. Question number 123, Shunga काल के उत्कृष्ट नमूने बिहार के किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन सी, बोधगया से। क्वेश्चन नंबर 121, मगध पर शासन करने वाला जो राजवंश है उसका सही क्रम लगाना है। तो पहला हो जाएगा, पहला हो जाएगा हर्यक वंश, फिर शिशुनाग वंश, नंद वंश, मौर्य वंश, शुंग वंश, फिर कण्व वंश। तो option C. Question number 125, Kalinga शासक खारवेल ने मगध पर कब आक्रमण किया था? पहली शताब्दी ईसा पूर्व में, ईसा पूर्व के अंत में किया था। कब किया था? तो पहली शताब्दी के ईसा पूर्व के अंत में। क्वेश्चन नंबर 126, गार्गी संहिता में पाटलिपुत्र पर यवनों का आक्रमण उल्लेख है। यह आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? तो यह आक्रमण पुष्यमित्र शुंग के शासनकाल में हुआ था, option D. Question number 127, किस शासक ने वैशाली की लिच्छवी राजकुमारी कुमारी देवी से विवाह किया था? ऑप्शन सी, चंद्रगुप्त प्रथम। क्वेश्चन नंबर 128, किस शासक ने स्वयं को लिच्छवी दोहित्र कहा है? Samudragupta, option B. Question number 129, Nalanda विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? कुमारगुप्त थे। 130, बोधगया के महाबोधि मंदिर की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन सी, गुप्त काल। बोधगया के महाबोधि मंदिर की स्थापना किसने की थी? कब, किस काल में हुआ था? तो गुप्त काल में हुई थी। क्वेश्चन नंबर 131, चीनी यात्री फाह्यान कितने समय तक पाटलिपुत्रा में रहा था? तो वो 3 साल तक पाटलिपुत्रा में रहा था, option C. Question number 132, Nalanda में अवस्थित भारतीय विश्वविद्यालय में फाह्यान किसके शासन के दौरान में आया था? तो वह चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में आया था फाह्यान। 133, चीनी यात्री इत सिंह बिहार का भ्रमण लगभग कब किया था? 673 ईसा पूर्व में किया था।
Question number 134, हर्षवर्धन के समय में बिहार राज्य में कौन सा विश्वविद्यालय प्रसिद्ध था? तो हर्षवर्धन के समय बिहार का सबसे प्रसिद्ध विश्वविद्यालय कौन सा है? तो नालंदा विश्वविद्यालय है। 134। और नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो कुमार गुप्त के समय किसने किया था? 135, बोधगया में महाबोधि वृक्ष को क्षति पहुंचाने वाला शासक कौन था? बोधगया में जो महाबोधि मंदिर था उसको वृक्ष को नुकसान पहुंचाने वाला शासक कौन था? तो शशांक था, option C. Question number 136, पाल वंश का संस्थापक कौन था? पाल वंश का संस्थापक कौन है? गोपाल, ऑप्शन बी। 137, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो धर्मपाल ने की थी। क्वेश्चन नंबर 138, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किस वंश के शासनकाल में किया गया था? तो पाल वंश के शासक में किया गया था। और पाल वंश के संस्थापक कौन थे? गोपाल थे। 139, आधुनिक बिहार के किस जिले में विक्रमशिला विश्वविद्यालय स्थापित है? तो वो भागलपुर में है, option D. Question number 140, किस शासक ने अंदोतपुरी यानी कि बिहार शरीफ में बौद्ध विहार की स्थापना करवाया था? तो गोपाल ने किया था, option A. Question number 141, Mithila के कर्नाट शासकों की राजधानी क्या थी? सिमरावगढ़ थी, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 142, बिहार में तुर्क सत्ता की स्थापना कब हुई थी? ग्यारह सौ अंठानवे में हुआ था, option D. Question number 143, नालंदा विश्वविद्यालय को किसने ध्वस्त करवाया था? तो बख्तियार खिलजी ने, option D. Question number 144, तुगलक काल में बिहार की राजधानी क्या थी? तो बिहार शरीफ थी, option B. Question number 145, Bihar राज्य का नाम बिहार किसने दिया था? तो बिहार राज्य का नाम बिहार तुर्कियों ने दिया था।
अगर हम करेंट की बात करें तो तुर्की देश की राजधानी का नाम, तुर्की देश का नाम बदलकर भी क्या हो गया? तुर्की हो गया है। 146 बिहार पर राज करने वाला जनजाति राजवंश कौन था? तो वह चेरो राजवंश था। 147 भोजपुर में उज्जैनी वंश का संस्थापक कौन था? भोजपुर में उज्जैनी वंश का संस्थापक कौन था? संतन सिंह था, option C. Question number 148, Sikandar Lodi ने चौदह सौ पंचानवे से चौदह सौ छियानवे में किस बिहार के प्रभारी नियुक्त हुए थे? प्रभारी नियुक्त किए गए थे हसन खां। किसे नियुक्त किया गया था? हसन खां को, option B. Question number 149, Mohammad Lodi Lodi को विस्थापित कर बिहार में, सॉरी, मोहम्मद लोदी को विस्थापित कर बाबर ने किसे बिहार का प्रशासक नियुक्त किया गया था? तो बिहार का प्रशासक किसे नियुक्त किया गया था? जलाल खां को, option B. Question number 150, सूर्यवंश की स्थापना किसने की थी? तो सूर्यवंश की स्थापना शेर शाह ने की थी, option A. Okay guys, set three भी कंप्लीट हुआ और हमारे Bihar Special में, बिहार का हिस्ट्री में 150 क्वेश्चंस टोटल कंप्लीट हो चुके हैं। Okay guys, thank you.